Hey guys, welcome back to happy Valentine's to everybody. वैसे अगर वैलेंटाइंस डे अच्छा बनाना है तो btc का चार्ट ओपन कर लो <laughs> या पूरा मार्केट ओपन करके देख लो, रेडी रेड वहाँ पर वैलेंटाइंस डे यहाँ पर बन रहा है। बट एनीवेज, आज के वीडियो के अंदर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे हमारी FINANCE MINISTER और RBI के जो गवर्नर है उन्होंने आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, जहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है तो crypto currency को लेके क्वेश्चन कैसे नहीं पूछा जाएगा। तो crypto currency को लेके इनसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि अगर आप देखेंगे एक तरफ आपने यहाँ पर crypto currency या crypto एसेट्स को लेके नई टैक्स पॉलिसीज जो है उसको इंट्रोड्यूस किया है, जिससे ये लग रहा है कि crypto करेंसीज को आप शायद यहाँ पर रेगुलेट कर सकते हो। दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं यहाँ पर RBI के जो गवर्नर है वो स्टेट, स्टेटअप यहाँ पर हमेशा उसके अगेंस्ट में रहे crypto करेंसीज को लेके, एंड उसको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का एक रिस्क यहाँ पर बनाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या RBI और फाइनेंस मिनिस्ट्री साथ में यहाँ पर काम कर रहे हैं, ये जो टैक्स के लॉज आए हैं तो उसके ऊपर क्लैरिटी यहाँ पर मांगी। तो एग्जैक्टली देखते हैं हमारी FINANCE MINISTER जो हैं उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ का क्या जवाब दिया।
I made it clear that whatever the government does, we consult, have discussions with the RBI, and therefore we take call. So if I were to tax 30% and then also to go discuss GST and everything else, I would be tying RBI's hands if I hadn't even talked with them, right? So the discussions which I hold with RBI are, uh, gradually and steadily as we move on, also taking the RBI on board or keeping them informed and so on. So why would that end up in, uh, tying the RBI's hands?
तो जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो बेसिकली हमारी FINANCE MINISTER ने ये बोला कि अगर मैं यहाँ पर टैक्स के पॉलिसी लेके आ जाऊँगी बिना RBI को लूप में रखे तो वो उनका मतलब होगा उनके मैं हाथ किसी तरह से बांध रही हूँ, तो ऐसा नहीं है। तो हम कंसल्ट कर रहे हैं, बात करें और उसके बाद ही हम ये सारे डिसीजन जो है यहाँ पर लेके आ रहे हैं। तो दोनों RBI और फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है यहाँ पर साथ में काम कर रही है। लेकिन इस चीज़ को लेके आपके क्या व्यू पॉइंट्स है, क्योंकि अगर मेरे परस्पेक्टिव से देखें तो अभी भी मतलब crypto currency को लेके क्या फ्यूचर रहेगा उसको लेके अभी भी पूरा ग्रे एरिया ही चल रहा है। कभी भी GOVERNMENT ऑफिशियल स्टेटअप आंसर नहीं दे रहे हैं यहाँ पर। लेकिन जितना देख के स्टेटमेंट से यहाँ पर लग रहा है, मेरे को तो अभी भी लग रहा है crypto currency के ऊपर एक्चुअल में गवर्नमेंट फिगर आउट ही नहीं कर पाई है कि उसको रेगुलेट कैसे करें, एंड that is normal, क्योंकि पूरी दुनिया में कोई अभी तक ऐसा देश नहीं है जो ये समझ पाया हो किस तरह से रेगुलेट करना है। कुछ गाइडलाइंस हैं जो एक तरह से यहाँ पर जी ट्वेंटी नेशंस के लिए एफ ए टी एफ ने इंट्रोड्यूस किए हैं। हमारे अगर प्राइम मिनिस्टर की भी आप स्टेटमेंट्स देखोगे, उन्होंने बोला कि सारे देशों को साथ में काम करना पड़ेगा और साथ में काम करना है तो उसके लिए एफ ए टी एफ ने ऑलरेडी वर्ल्ड लेवल पे सारी कंट्रीज के लिए गाइडलाइंस निकाली हैं कैसे आप रेगुलेट कर सकते हो। तो प्रॉब्ली अभी आने वाले कुछ महीनों के अंदर यहाँ पर जी ट्वेंटी की जब मीटिंग होगी तो इस साल के एंड तक वही जो गाइडलाइंस है इंडिया भी यहाँ पर इंप्लीमेंट करेगा जिस तरह से बाकी कंट्रीज यहाँ पर इंप्लीमेंट करती हैं। वही पॉसिबिलिटी लगती है, इसी कारण से इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी और कोई क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि प्रॉब्ली अभी तक इस चीज़ के ऊपर कोई चीज़ बनी ही नहीं, कोई रूल्स रेगुलेशंस बनाई नहीं। पुराना एक ड्राफ्ट बना था लेकिन दैट्स नॉट वैलिड एनी मोर।
तो ये लगता है। बाकी आपके क्या व्यू पॉइंट्स है आप डेफिनेटली यहाँ पर कमेंट्स में डाल के बताना। बाकी नेक्स्ट मूविंग ऑन, यहाँ पर हम चार्ट्स पे मूव करते हैं तो करंटली अगर हम देखेंगे bitcoin की price forty two thousand dollars के अराउंड ही यहाँ पर स्ट्रगल कर रही है। अब रियल वर्ल्ड इवेंट्स के अकॉर्डिंग ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में बात करी है, यूक्रेन और रशिया के बीच में जो टेंशन चल रही है, क्या हो सकता है वहाँ पर कुछ हो नहीं हो, उसका भी इंपैक्ट थोड़ा सा हो सकता है। बाकी यहाँ पर आज इवनिंग के अंदर फेडरल रिजर्व के जो गवर्नर्स हैं उनकी भी मीटिंग है, जहाँ पर पॉसिबिलिटी ये कि इंटरेस्ट रेट राइज होने की। अब वो मार्च में तो ऑलरेडी इनकी मीटिंग की डेट आने वाली है फिफ्टीन सिक्सटीन, लेकिन उससे पहले करते हैं या उस डेट पर करते हैं, उसका भी काफ़ी बड़ा इंपैक्ट हो सकता है, क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट को राइज यहाँ पर किया जाए ना, उसके कारण आप देख भी सकते हो स्टॉक मार्केट और पूरा जो मार्केट है ना कहीं ना कहीं डरा हुआ है एंड हमको वो जो price के अंदर डाउनफॉल है वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। बट एनीवेज टीए पर्सपेक्टिव से यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें हैं जो आपसे शेयर करना चाहूँगा। करंटली जो मैं एक चीज़ मॉनिटर कर रहा हूँ, ये हमारा थर्टी नाइन से लेकर फोर्टी का जो पूरा एरिया है ना, जो हमने प्रीवियसली भी काफ़ी बार बात किया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जोन हो जाएगा कुछ फैक्टर्स के अकॉर्डिंग। पहली चीज़ मैं अभी करंटली यहाँ पर नोटिस कर रहा हूँ, आप यहाँ पर ये देख सकते हो कि एक मैंने टॉप की यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनाई है जो आप एग्जैक्टली देख सकते हो फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स पे आती है, और ये हमारा काफ़ी प्रूवन पुराना सपोर्ट जोन तो वैसे ही है। साथ में अगर एक चीज़ और अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर अगर मैं bitcoin की price जो लास्ट यहाँ पर जो लोअर पॉइंट था उसको देखता हूँ और यहाँ पर उसके बाद जो नेक्स्ट टच हुए थे उनको ज्वाइन करता हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक और ये ट्रेंड लाइन बन रही है और ये भी एग्जैक्टली फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स के जोन पे आ रही है, राइट। अब इसी चीज़ को थोड़ा सा यहाँ पर जूम इन करते हैं और यहाँ पर हम फोर आवरली चार्ट के अंदर जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ जो देखी, जो मैं देखना चाहता था कि आरएसआई और कैंडल्स के बीच में क्या हो रहा है। तो अगर आप देखोगे जब bitcoin price thirty six thousand dollars पे आई थी, आप देखो कैंडल यहाँ पर कहाँ पर है, आरएसआई देखो किस जगह पे है। अब price ऊपर गई, करेक्शन आया, करंटली price किस लेवल पे है, प्रीवियस जो लो पॉइंट था उससे ऊपर है, लेकिन आरएसआई को अगर आप देखोगे वो ऑलरेडी उसी लेवल के क्लोज आ गया जो प्रीवियसली यहाँ पर इस लेवल के अकॉर्डिंग था। एंड अगर आप देखोगे इसको यहाँ पर बोला जाता है हिडन बुलिश डाइवर्जेंस, जो यहाँ पर फॉल कर रही है। price नीचे थी, नेक्स्ट फॉल ऊपर बना, लेकिन आरएसआई नीचे था और नेक्स्ट फॉल और नीचे बना। तो उसी के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर ये प्रोबेबिलिटी होती है कि price जो है और फर्दर थोड़ा सा मे भी करेक्शन ले भी लेती है, अगर आ भी जाती है थर्टी नाइन फोर्टी का जो एरिया वहाँ पर थोड़ा सा आ भी जाती है इस एरिया पे, तो आरएसआई भी और नीचे फॉलो कर सकता है, यानी एक अच्छी यहाँ पर हिडन बुलिश डाइवर्जेंस बन सकती है, जो फिर price को यहाँ पर जो है एक तरह से जो बाउंस है वो फिर यहाँ पर दे। तो ये अभी टीए पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो इस चीज़ को मैं यहाँ पर मॉनिटर कर रहा हूँ। लेकिन मैं आपको यहाँ पर ये भी चीज़ बताना चाहूँगा कि थोड़ा सा केयरफुल रहना, क्योंकि देखो टीए तो एक साइड यहाँ पर हो गया, लेकिन रियल वर्ल्ड इवेंट्स अभी काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं। अगर यहाँ पर यूक्रेन रशिया के बीच में कोई भी टेंशन एस्केलेट होती है तो उसका फाइनेंशियल मार्केट पे इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। अगर नहीं हो तो अच्छी यहाँ पर बात है। दूसरी चीज़ यहाँ पर इन्फ्लेशन जिस तरह से बढ़ रहा है उसको लेकर फिक्स तो करने वाले हैं ये फेडरल रिजर्व वाले। तो अब ये इंटरेस्ट रेट ये कब राइज करते हैं, क्योंकि मार्च भी अगर आप देखोगे फिफ्टीन सिक्सटीन के अराउंड स्पेकुलेट किया जा रहा है वो इंक्रीज करेंगे, तो उसका पूरे फाइनेंशियल मार्केट पे इंपैक्ट आएगा। आप खुद देख सकते हो, स्टॉक मार्केट देख लो, कोई भी मार्केट उठा के देख लो, तो रियल वर्ल्ड जो प्रॉब्लम्स है ना, जो अभी कोविड के टाइम पे थोड़ा डिले कर दी थी बैंडेड लगा के, अब वो कहीं ना कहीं उसके इम्पैक्ट हमको देखने को मिल रहे हैं। जो इतना पैसा प्रिंट हुआ है, इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर हुई हैं। काफ़ी लोगों का तो ये भी बोलना है कि यहाँ पर ये इन्फ्लेशन और ये जो हाई नंबर्स हैं इसको लेके लोग क्योंकि क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उसके लिए बहुत अच्छा डाइवर्जन एक यूक्रेन और रशिया का इशू यहाँ पर बन सकता है अगर ये और एस्केलेट यहाँ पर हो जाए। तो ये भी एक सिनेरियो यहाँ पर है, but we never know, let's see क्या होता है। तो टीए पर्सपेक्टिव से आई होप आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिल गई है, इस अकॉर्डिंग आप भी मॉनिटर कर सकते हो। लेकिन थोड़ा ध्यान रखना आज शाम को मीटिंग में यहाँ पर क्या होता है, क्योंकि मीटिंग होगी, वॉलेटिलिटी आएगी, price जंप कर रही है, नीचे कर रही है, तो उस टाइम पर भी थोड़ा सा ध्यान रखना। एंड इस वीक में यूएस ने तो ये बोल दिया कि बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं रशिया और यूक्रेन के बीच में, अब होता है कि नहीं होता है वो भी देखना थोड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो let's see how things turn out in the end. बाकी आपकी क्या व्यू पॉइंट्स है, आपके यहाँ पर एनालिसिस जो क्या बोलता है आप कमेंट्स में जाके जरूर बताना। बाकी अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, that is the only thing that keeps us motivated. बाकी रेगुलर अपडेटेड रहना चाहते हो, टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हो फ्री में, free of cost, no charge, तो हमारा टेलीग्राम वाली जो हवेली है वहाँ पर आ जाओ कभी, वैलेंटाइंस डे वैसे ही आ जाओ, हमारी हवेली पे आ जाओ, वहाँ वैलेंटाइंस डे बना लो, राइट। तो आज के वीडियो में कहीं इतना ही, बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.